ओम शांति। आज आपका छप्पनवें दिन का वरदान और आज आपको हैप्पी होली भी और होली का रंग जैसे मेरे यहाँ पे माथे पे भी लगा हुआ है। ये माथे पे हम यहाँ पर भारतवासी टीका क्यों लगाते हैं? टीका का मतलब है मन टिका रहे। तो टीका एक सिंबल है कि मैं आत्मा यहाँ बैठी हुई हूँ, यहाँ बैठ करके मैं ब्रेन के द्वारा सारे शरीर को चलाती हूँ आत्मा। मैं ये आत्मा यहाँ बैठ करके आँखों के द्वारा देख रही हूँ, कानों के द्वारा सुन रही हूँ, मुख के द्वारा बोल रही हूँ। तो इससे हम आत्म अभिमानी बनते हैं, ना कि देह अभिमानी। तो ये पहला स्टेप है जो कि हम स्पिरिचुअलिटी में लेते हैं। फर्स्ट नॉलेज परम पिता परमात्मा ने हमें बताई है। परमात्मा ने भी बताया है कि आप भी एक आत्मा हो, प्रकाश बिंदु, मैं भी एक प्रकाश बिंदु आत्मा हूँ, हम दोनों में कोई फ़र्क नहीं है। बस ये मैं गुणों में, शक्तियों में बड़ा हूँ, ज्ञान में बड़ा हूँ और आपको मैं ज्ञान देने धरती पर आता हूँ। तो आज का ज्ञान क्या है? हमारे डिफरेंट डिफरेंट जो भगवान हम जिनको कहते हैं या देवियाँ कहते हैं, उनके क्या गुण हैं और हमें उनमें से कौन से गुण लेने हैं। तो आज हम उन गुणों के बारे में इस होली के महत्वपूर्ण पर्व पर देखें क्या परमात्मा कहते हैं। बाबा कहते हैं, अपने पूजन को स्मृति में रख हर कर्म पूजनीय बनाने वाले परम पूज्य भवा। अपने पूजन को स्मृति में रख कि किस किस प्रकार से जो परमात्मा हमें क्वालिटीज़ देते हैं, उनकी किस किस देवियों के रूप में, देवताओं के रूप में पूजा होती है। तो ये सारी क्वालिटीज़ जो है ये परमात्मा ने दी हैं और हमने उनके क्या सिंबल्स बना दिए हैं देवी देवताओं के रूप में, चाहे वो काली माँ हो, चाहे वो दुर्गा माता हो, चाहे वो शीतला देवी हो। तो ये सारे हम सोचते हैं कि ये सारे भगवान हैं, लेकिन परमात्मा कहते हैं ये भगवान नहीं, ये भाग्यवान बनाने वाले गुण हैं, जो कि मैंने ही सारे बच्चों को दिए थे, जिनकी तुमने अभी क्या कर दी है, तुमने एक मूर्ति के रूप में एक सिंबल बस बना के रख दिया है। ये सोच कर कि ये भगवान थे, लेकिन ये उनके अंदर गुण थे, शक्तियाँ थीं जो तुम भूल चुके हो। तुम तो सिर्फ उनकी पूजा कर रहे हो, लेकिन तुम्हें तो उनकी जो गुण है उनको अपने जीवन में अपनाना है, तभी तुम भाग्यवान भगवती जैसे बन पाओगे स्वयं भी वो क्वालिटीज़ को लेकर के। तो बाबा कहते हैं आप बच्चों की हर शक्ति का पूजन देवी देवताओं के रूप में होता है। ये सारी शक्तियाँ हमारे अंदर ही थीं, जो कि एक सिंबल बन करके देवी देवताओं के रूप में हो रही हैं। सूर्य देवता, सूर्य देवता मतलब क्या है? ज्ञान, जो कि प्रकाश डाले कि अपने जीवन में अंधकार है, प्रभु मैं इस दुविधा से निकलूं कैसे, तो उसके लिए हमने सूर्य देवता, हे प्रभु प्रकाश दो, हे प्रभु हमें विजडम दो। वायु देवता हल्कापन के लिए, वायु क्या होती है? हल्कापन। हे प्रभु जीवन में हमारा जीवन भी लहर की तरह ऐसे हल्का जैसे चलता रहे, तो ऐसा ज्ञान हो हमारे अंदर, ऐसे कर्म हो तो कि हमें हल्का बनाए ना कि भारी बनाए। फिर परमात्मा कहते हैं पृथ्वी देवी, पृथ्वी सटीक, एकदम फाउंडेशन स्ट्रांग, बिल्कुल किसी चीज़ का असर ना पड़े, हलचल में ना आने वाले। ऐसे ही निर्भयता की शक्ति का पूजन, निर्भयता फियरलेसनेस, उसका सिंबल कौन है? का पूजन काली देवी के रूप में है, जिसमें दिखाते हैं कि उन्होंने पैर रखा हुआ शंकर जी के ऊपर, है ना। तो किसी के अंदर पाप है, किसी के अंदर बुराई है, उसको ख़त्म करने वाले, उसको ख़त्म नहीं कर देने वाले, लेकिन उसके अंदर की पाप और बुराई को ख़त्म करने वाले, वो काली देवी का स्वरूप है। सामना करने की शक्ति का पूजन दुर्गा के रूप में है। दुर्गुण दुर्गा, किसी के अंदर दुर्गुण है तो उसको सामना करो आप, है ना। जो सही है वो सही है, जो गलत है वो गलत है, लेकिन गलत का सपोर्ट करना ये अच्छी बात नहीं है। तो दुर्गुणों को औरों के अंदर मिटाना और अपने अंदर भी मिटाना, वो क्या है? दुर्गा का रूप है। ये क्वालिटीज़ हमारे अंदर है, हमने उसका एक सिंबल बना दिया है ना। कोई आठ हाथ वाला तो होता नहीं है। अगर आठ वाला हाथ वाला कोई अगर इंसान होता या देवी देवता होते तो उनके पैर भी कितने होने चाहिए? आठ होने चाहिए ना, तो दो क्यों दिखाए हुए हैं? तो ये सारे सिंबल्स हैं हाथ में, वो शक्तियाँ हैं। वो जो तलवार दिखाई हुई है, कड़क दिखाया हुआ है, है ना, ये सारे क्या है? ये है अस्त्र शस्त्र, क्या ज्ञान के अस्त्र शस्त्र, ना कि असली अस्त्र शस्त्र। फिर बाबा कहते हैं संतुष्ट रहने और करने की शक्ति का पूजन संतोषी माता के रूप में है ना, कि सबको संतुष्ट करना, खुद भी संतुष्ट रहना, मेरे को ये चाहिए वो चाहिए, ये कमी होगी वो कमी हो गई। वैसा इंसान कभी ना खुद संतुष्ट रहता है ना और को संतुष्ट करता है। तो परमात्मा से हमने सबसे पहला लेसन क्या लिया कि हमें जो पार ब्रह्म में लेने वाला परमपिता परमात्मा कौन है, भगवान आप कहाँ हो, क्या करते हो, किधर रहते हो, हमारे दुख मिटाओ, वो हमें मिल गए, उनसे हमें ज्ञान मिल गया ब्रह्मा कुमारी इसमें। तो बस जो परमात्मा मिल गया तो सब कुछ मिल गया, विजडम मिल गया। बाहरी चीज़ों से सुख उठाना, बाहरी चीज़ों से खुशी उठाना, वो हमारे लिए अब अनिवार्य नहीं है और वो हम ब्राह्मणों के लिए अच्छा भी नहीं है। संतुष्ट रहने और करने की शक्ति, तो खुद भी संतुष्ट औरों को भी संतुष्ट करना, का पूजन संतोषी माता के रूप में, संतोषी माँ। वायु समान हल्के बनने की शक्ति का पूजन पवन पुत्र के रूप में है। हल्का बिल्कुल, जहाँ चलना है तैयार, जहाँ भागना है तैयार, यानी कि क्या होगा, कैसे होगा, कौन करेगा, कब करेगा, वो भारीपन नहीं। रेडी स्टेडी एंड गो। तो पवन पुत्र कहते हैं हमेशा रेडी थे, एक छलांग मारते थे उड़ के निकल जाते थे हनुमान जी। तो वो भी क्या है, बल का एक स्वरूप है, हल्केपन का, मन बुद्धि हल्की हो बिल्कुल, पवन पुत्र के रूप में है। तो अपने इस पूजन को स्मृति में रख हर कर्म पूजनीय बनाओ, तब परम पूज्य बनेंगे। तो इस सारी क्वालिटीज़ को याद रखना परमात्मा कह रहे हैं, तब जाके हम क्या होगा, हम पूजनीय लायक बनेंगे। हमारे अंदर वो क्वालिटीज़ रहेगी तो हमें स्मृति रहेगी, स्मृति रहेगी तो फिर हम उसके अनुसार कर्म करेंगे और हल्के रहेंगे, संतुष्ट करने वाले रहेंगे और उनके अंदर के दुर्गुणों को ख़त्म करने वाले, स्वयं के अंदर दुर्गुणों को ख़त्म करने वाले।
फियरलेस रहेंगे, काली माँ जैसे सिंबल जो दिखाए हुए हैं, है ना? तो ये सारे परमात्मा ने गहरी बातें बताई हैं और इन्हीं गहरी बातों को और गहराई से सीखने के लिए आप ब्रह्मा कुमारी इसमें आइएगा, वहाँ पर की गहरी गहरी मीठी मीठी बातें और होती हैं। इसके साथ में आज के दिन के लिए ओम शांति।